हेलो गाइज कैसे हो आप लोग जाइस मैं बहुत दिनों से वेट कर travelled旅ँ यार पुस्तो अपडेट निकल गया है कि सब्सक्राइब करना चाहता हूं जितने भी यूट्यूबर्स यह बता रहा है कि यार एक देड़ महाईने में आएगी एक देड़ महाईने में आएगी क्योंकि यार देखो ऑफिचियल कंफरमेशन किसी के पास नहीं कि यह बाइक कब तक लाउच होगी सिंपली मैं आप कंपणी के तरफ से या तो कुछ उसने हम लोग को कंफरमेशन नहीं दिया या फिर उसमें कुछ भी मतलब ऐसा नहीं बोलाए कि यह अभी एक-दो महाईने में आने वाली है ऐसा कुछ लेकिन हम लोग एकस्पेक्ट कर सकते हैं कि यह एक-दो महाईने में लाउच होगी क्य क्या-kya features आप लोग को देखने को मिलेंगे company के तरफ से ज्यादा से ज्यादा कुछ changes नहीं देखने को मिलेंगे simply आप लोग को LED headlight का प्रोजेक्टर headlight का setup देदेगा आप लोग को जितना LED setup चाहिए LED indicators LED DRLs यह सारे चीज़ आप लोग को देखने को मिल जाएंगे जैसे ब और body में या तो कुछ दूसरे parts में कुछ भी changes नहीं हो इंजिन में तो कदा ही change नहीं होने वाले हैं और तो और जैसी इंजिन आप लोग को आती थी यह 7 वाला इंजिन प्रोबाइड किया जाएगा कुछ power output पे changes नहीं कुछ changes नहीं simply जैसे bike आती थी वैसी ही आएगी और त जादा कुछ body graphics में भी change नहीं है तो guys बस मैं आप लोगों को यह simply यह बता देना चाहता हूं कि हम लोग के पास कोई भी official confirmation नहीं है तो guys आप लोग अगर जा सकते हो तो दूसरी गाड़ी के लिए जाओ लेकिन pulsar RS200 के levers जो भी है वो अगर wait करना चाते हो तो एक-दो मैना wait क कर लो देख लेते हैं कुछ अगर update हम लोग पास आती है यह company कुछ update निकलती है तो मैं आप लोगों को तक जरूर शेयर करूंगा तो उसी के चलते थोड़ा बहुत wait कर लेते हैं तो क्या update निकल करते हैं वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा तो guys यही थी बस एक छोट इस information शेयर करनी थी आप लोग अगर वीडियो अच्छी लेगे तो like कर दो subscribe कर दो मिलते अगले वीडियो में ऐसी update के साथ till then bye bye take care guys